दोस्तों, navratri के शुभ अवसर पर हमारी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि navratri हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है, जिसे durga maa की पूजा को समर्पित किया जाता है। बहुत से लोग इन नौ दिनों में नंगे पांव भी रहते हैं। ऐसे ही navratri के नौ दिनों से जुड़े नौ रोचक तथ्य हम आपके लिए लेकर आए हैं। नंबर एक, navratri शब्द दो शब्दों का संयोजन है, जैसे नव अर्थात नौ और रात्रि अर्थात रात। नौ दिनों और नौ रातों को navratri के रूप में मनाया जाता है। नंबर दो, भारत में मनाए जाने वाले कुल चार navratri होते हैं: शरद navratri, चैत्र navratri, माघ गुप्त navratri और असदा गुप्त navratri. लेकिन मुख्य रूप से केवल दो navratri के बारे में हम सब जानते हैं, शरद navratri और चैत्र navratri. navratri त्योहारों में शरद navratri सबसे महत्वपूर्ण navratri होती है। इसे सर्दियों की शुरुआत में मनाया जाता है, जो सितंबर और अक्टूबर के महीने में पड़ता है। इसे मनाने का खास कारण यह है कि इन्हीं दिनों में देवी durga ने महिषासुर का संहार किया था, जो बुराई पर अच्छाई के जीत का प्रतीक है। चैत्र navratri. चैत्र navratri को बसंत navratri के नाम से भी जाना जाता है, जिसे गर्मियों की शुरुआत के दौरान मनाया जाता है, जो मार्च और अप्रैल के महीने में पड़ता है, जो कि मुख्य रूप से उत्तर भारत में मनाया जाता है। navratri के साथ शरद और वसंत ऋतु का भी आगमन होता है। नंबर तीन, गुजरात और मुंबई में navratri की हर रात को गरबा नृत्य किया जाता है, जो गुजरात में बहुत प्रसिद्ध है। नंबर चार, navratri के दिनों में अगर आपको सपने में सफेद सांप दिखाई देता है तो यह बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि इससे लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहती है। नंबर पाँच, अगर कोई कन्या आपको navratri के दिनों में सिक्का देती है तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है, इससे आपको धन का लाभ होता है। नंबर छह, बंगाल में navratri के दिनों बहुत बड़े पैमाने पर durga pooja की जाती है, जो कि बंगाल का सबसे बड़ा त्योहार माना जाता है। नंबर सात, हिंदू ग्रंथों में शिव की पत्नी अर्थात पार्वती जी को मां durga का आठवां रूप गौरी भी कहा जाता है। नंबर आठ, वेदों में तो durga जी का व्यापक उल्लेख है, परंतु उपनिषद में मां durga को देवी उमा और महाराज हिमालय की पुत्री के रूप में दर्शाया गया है। नंबर नौ, पुराणों में देवी durga को आदिशक्ति माना गया है। यही आदिशक्ति ने सावित्री के रूप में ब्रह्मा जी से विवाह किया, लक्ष्मी के रूप में विष्णु और सती अर्थात पार्वती जी के रूप में महादेव से विवाह किया था। यही तीनों रूप मिलकर durga अर्थात आदिशक्ति का रूप धारण करती हैं। सारे मिलकर कमेंट सेक्शन में बोलो।
बोलो दुर्गे मैया की।
उठाइए दोनों हाथ और हो जाइए नाचने के लिए तैयार।
D J Jagat.